नमस्कार। देखिए मैं किसी नमूने को जवाब नहीं दे रहा हूँ, मैं वास्तविक स्थिति से आप लोगों को अवगत करा दे रहा हूँ कि जो आज ऑडियो बना के ये अपने आप को समाज का मसीहा बना रहे हैं, आप बता रहे हैं और ये बता रहे हैं कि अमरिंदर को जूतों से नवाजा जाएगा, ये समाज जूतों से उनका स्वागत करेगा। तो मुझे लगता है कि लगता है अभी पुराना मेरे पुराने मेरे उससे ये लोग बहुत वाकिफ़ नहीं हैं। यही राहुल मौर्य हैं, यही मनोज प्रजापति हैं, जो लोग पहले कोई इनके लोग थे, कई लोग थे जिनके ऊपर ये लोग कंधे पे बंदूक रख के ये लोग चलाते थे। तो ऐसे कंधों को मैंने बहुत तोड़ा है। आ, मैं जानता हूँ कि जिसने ये ऑडियो बनाई है उसका नाम प्रदीप बघेल है और मुझे नहीं लगता कि वो आदमी होशो हवास में बनाया है। जैसे कि मैं जानता हूँ, मैं आप लोगों को बार बार बोला हूँ कि ये लोग जैसे कि आठ बजे के बाद ये लोग अपनी मति में नहीं रहते, ये लोग नशे में रहते हैं। तो आज मैं खुल के बता रहा हूँ कि मैं इन लोगों को चाहूँ तो बहुत अच्छे से समझा सकता हूँ, लेकिन फिर वही मनोस्थिति, मैं जानता हूँ कि ये पिछड़ा दलित समाज है। और एक बात और मैं स्पष्ट करूँ, जो भारती पटेल कह रहे हैं कि अमरिंदर सिंह का रिश्तेदार, हे भगवान, मैंने ये मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ, जो पटेल होता है वो अमरिंदर का रिश्तेदार हो जाए। अमरिंदर तो अब क्या बताएं, मुझे कहने में भी मतलब हंसी आती है कि ये लोग वो लोग हैं कि जो लोग ना कभी आंदोलन में आर्थिक रूप से सहयोग किए, ना आंदोलन में शारीरिक रूप से कभी भी जिस लेवल का हो उस लेवल का कभी कोई सहयोग। मुझे आप लोगों को सफाई देने की ज़रूरत नहीं है, ना आप लोगों को मैं सफाई दे रहा हूँ। ये मैसेज मैं उन नमूनों को देना चाहता हूँ कि बेटा बहुत बच के, बहुत हिसाब से, ये लखनऊ है, अच्छे अच्छों का हवा निकल जाता है और निकला है। सात महीने आंदोलन में हम हमने अपना खून पसीना गंवाया है और तुम लोग भूल जाओ, मैं इस भर्ती को 12,460 के रास्ते पे नहीं जाने दूंगा, इस भर्ती को कोर्ट कोर्ट नहीं खेलने दूंगा। और जो तुम लोग जिस मकसद में हो उस मकसद में हम कामयाब नहीं होने देंगे। मुझे पता है कि तुम लोग चार चपंडी बैठ के यहाँ ज्ञान लगा रहे हो। मुझे सिर्फ मैसेज करना है, लोग मेरे पास आह्वान कर रहे हैं कि भैया एक बार आंदोलन का आह्वान करिए, लेकिन मैं भी वो आनन फानन में गलत नहीं करना चाहता हूँ। मैं बात करके सरकार को अपने कदमों में झुकाया है। तुम जैसे नमूनों के लिए मुझे जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि गलत बोले हो, गलत किए हो, उस चीज़ का भुगतान तो तुमको करना पड़ेगा। अच्छे अच्छों को करना पड़ा, तुमको भी करना पड़ेगा। बहुत अच्छे से हो। अब देखना, कल से तुम लोग देखना कितना ज्ञान, कितना प्रदर्शित तुम्हारा होगा।
सब तुम लोगों को पता चल जाएगा। खैर छोड़िए। हाँ, और ये लोग कह रहे हैं कि भारती पटेल की याचिका मैं वापस करा दूं। मैं कौन होता हूं भारती पटेल की याचिका वापस कराने वाला? Who is this Bharti? अगर भारती पटेल से मेरा कोई आ, कोई संबंध जोड़ दे तो मैं उसका जीवन भर गुलामी करूंगा। गजब के आदमी हो यार तुम लोग। कौन है भारती पटेल? मैं तो ये भी नहीं जानता कि ये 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 कहाँ, अभी मुझे लोगों से पता चला कि ये ये, ये हरदोई तरफ की है। उसमें एक ऋषि श्रीवास्तव हैं, उनके जान पहचान के मतलब ये लोग पढ़ते हैं उधर से, एक एडवोकेट हैं। ये इलाहाबाद में मामला आया था, लेकिन ये मुझे ये पता चला, मुझे भी उस समय ब्लफ में रखा गया कि भारती पटेल एक समाज की लड़की है, उसका ज़बरदस्ती जनरल के लोग नाम उछाल रहे हैं, तो मैंने एक पोस्ट डाल दी थी। और फिर ये देखो, उस पोस्ट को मैंने उसी समय जब मुझे पता चला कि नहीं ये लोग गेम खेल रहे हैं, कि लखनऊ में कोई ना जान पाए, इलाहाबाद में ये लोग जाके इसी वजह से आइए डाल रहे थे, तो मुझे बहुत अच्छे से पता चल गया, तो मैंने इनका फिर विरोध किया। वो सबसे पहला आदमी था जो मैं बताया कि लखनऊ में केस पड़ने वाला है, क्योंकि सबसे पहले नोटिस मुझे को मिली। ये लोग अड़सठ पाँच सौ के हैं, अड़सठ पाँच सौ, और हर अड़सठ पाँच सौ का हमारा हितैषी तो हो नहीं सकता। तो सबसे बड़ी बात, और तुम लोगों के लिए मैं भाई जो जो चढ़ा बढ़ा के बुलवाने की कोशिश कर रहे हो ना, इसका नुकसान चढ़ाने वालों को भी मिलेगा, बढ़ाने वालों को मिलेगा। ये भूल जाओ कि मैं आंदोलन करके इतनी सीट बचाया, बता रहे तुम्हारी क्या होता, जब मैं सो रहा था तो बेटा अब तुमको पता चल, मेरे बारे में गलत बोलना बहुत अच्छे से तुमको पता चल जाएगा, ठीक है। हालांकि मैं जान रहा हूं कि तुम्हारी इतनी हैसियत नहीं कि तुम बिना नशे में अमरिंदर सिंह के बारे में बोल लो। मैं इतना बहुत हैसियत जानता हूँ, वहाँ जहाँ जितने तीन चपट्टे हैं सबके बारे में, इन्हीं लोगों को मैं आप लोगों के सामने प्रदर्शित करूँगा। पूरी टीम हमने अपनी बुला ली है, एक रणनीति बनाई जा रही है। कल सभी लोग लखनऊ में होंगे, कल सबसे बातचीत कर लिया जाएगा। जबकि देखिए, आंदोलन करना हो, अधिकारियों से मिलना हो, विदाउट टीम वर्क कुछ नहीं। ये चार लोग चार खाने से आए हैं, ये भग जाएंगे। ये वही लोग हैं जैसे भास्कर लोग हमेशा काम जो करते आए हैं, उन्हीं के ये अनुयायी हैं जो एक नौकरी के लिए आए थे और आज जाके इनसे ये ये इनसे ये एक प्रश्न पूछ सकते हो ना कि तुम लोग तो हमेशा ये कहे हो ना कि हम एक नौकरी के लिए आए हैं, हमें एक अपनी नौकरी से मतलब है। तुम पार्टी बने हो ना, एक बात बता दीजिए, वकील वकील एक लोगों की तरफ से भी वही एफिडेविट देगा, एक हज़ार लोगों की तरफ से भी वही एफिडेविट देगा, तो क्या मतलब है पार्टी का, हमको जरा यही बता दीजिए। और फिलहाल गवर्नमेंट स्वयं कह रही है, अगर आप लोगों को लगता है कि ये लोग अधिकारियों से मिले हैं तो मैं खुलेआम खुले मन से चैलेंज कर रहा हूं कि आप समाज के जितने और अड़सठ सौ के जितने लोग हैं, पचास लोग आइए, हम पचास लोग बाहर रहेंगे। इनकी बस इतनी हैसियत आप लोग देख लीजिए कि अधि-, किस अधिकारी के यहाँ, जिस अधिकारी के सामने रहें, अ, मिलने, जिस अधिकारी के यहाँ मिलने जाएं उस अधिकारी के बाहर गेट पे हम खड़े रहेंगे। ये उनसे मिल पाते हैं कि नहीं मिल पाते हैं, यही आप लोग देख लें, आप इनकी औकात समझ में आ जाएगी। ये डेढ़ फुट ढाई फुट, अ, आधा आधा टेढ़ा, हाँ लोग हैं ये लोग। यही रहा होता तो ये लोग आंदोलन बहुत पहले सब, इन्हीं जैसे लोगों से हम लोगों ने बहुत लड़ा है और इनसे लड़ना मैंने सात महीने में सीखा है। सात महीने में मैं जानता हूँ कि इनको कैसे लड़ना है, इनसे क्या करना है, इन लोगों को कैसे मुझे एक्सपोज करना है, वो बहुत अच्छे से पता चल जाएगा। जहाँ जहाँ कह रहे हैं तीन तीन घंटा मीटिंग ना, अगर आइए, अगर प्रताप सिंह बघेल, हाँ संबंधित अधिकारी से प्रताप सिंह बघेल हैं, अगर प्रताप सिंह बघेल कह दें कि हम तीन घंटे ने तीन मिनट इनसे मिले हैं, तो जो कहिए मैं वो हार जाऊंगा। आप लोग कहेंगे कि जहां कहेंगे मैं वहां आप लोगों से माफी मांगने के लिए तैयार हूं। आप लोग हमारे साथ चलिए, ये लोग ना कहें, मैं प्रताप सर से बोलूंगा कि सर ये लोग कब तीन घंटे मिले, इस बात का अगर ये लोग जवाब दे देंगे तो मैं। और रही बात जो कह रहे हैं कि भारती सिंह पटेल अमरिंदर के रिश्तेदार हैं, हाँ तो भैया अगर हमारी रिश्तेदारी इनसे निकाल देंगे तो मुझे जो सजा कहेंगे मुझे वो मुकर्रर के लिए तैयार हूं मैं। ठीक है, भारती सिंह पटेल, पटेल होना जैसे भाई उसमें कोई यादव केस कर दे, कोई वो कर, तो किसी से कोई संबंध, नीरव मोदी भाग गए, क्या मोदी के दोस्त है क्या भाई? ये हम कह रहे हैं अड़सठ अड़सठ पाँच सौ के लोग हैं, उनको अपना हित प्रभावित लगा, वो लोग अड़सठ पाँच सौ के बिहाफ पे भी केस किए। इसके बाद उनको लग रहा है कि फिर भी सरकार उनको ब्लफ खेल रही है, फिर उन लोगों ने बारह चार सौ साठ के लोगों ने इसमें मिक्स होके बारह चार सौ साठ के लोग, तो उससे वो मेरे साथ भी बैठे होंगे, मेरे साथ के लोग भी होंगे, वो भी भाई अपने हित के प्रभावित के लिए, अ, लड़ेंगे, उससे मेरा क्या। और रही बात उस याचिका का अब कोई मैटर नहीं होता, अब उस याचिका का कोई भी संभ्रांत वकील से, कोई समझदार वकील से पूछ लीजिए, वो याचिका डिसाइड हो चुकी है। उस याचिका का क्या मतलब, जज साहब ने बोल दिया है कि तेरह सौ छप्पन पे अब बहस होगी, ये केस डिसाइड हो जाएगा, देन वो मामला समाप्त हो जाएगा। तो इन लोगों को क्या हुड़क मची है इस भर्ती को रायता, ये बताइए, सभी को पार्टी बनाया जाएगा, सभी को नोटिस इशू किया जाएगा। पब्लिकली पेपर में बोला गया है कि जिसको अपना बनना हो वो बन सकता है।
इवन हम लोग तो बने हैं ना, अगर हम प्रभावित होंगे तो वो भी प्रभावित होंगे। जो बतियां हम बोलेंगे वही तो वो लोग भी बोलेंगे। एफिडेविट तो एक ही होगा ना, बिहाफ ऑफ सिक्सटी एट हंड्रेड। तो कुल मिला के अब <laughs> इन लोगों को मैं क्या बताऊं, आ, मुझे कहने में भी हंसी आती है कि यार आ, अगर आज मैं ये चाहता हूं कि आज लोगों को ये डिसाइड करना होगा कि किया किसने है, बता रहे हैं हम लोग किए हैं। साला एक ठो ये जो आया है टकला, ये ये अपना वहाँ बैठ के नोएडा में जॉब कर रहा है। एक मनोज प्रजापति थर्ड क्वालिटी का आ, वो, वो उसके वकील, एक ठो विद्यालय में पढ़ाता है राहुल मौर्य। और तुम लोग हमको धमकी, तुमको हम हम हमारे बारे में बुरा बुरा बोल रहे हो, हैसियत तुम्हारी दिख जाएगी। बहुत अच्छे समझदार हो और बहुत अच्छे से तुम समझ भी गए होगे। जो ये ऑडियो वायरल कर रहे हो, हो सकता है फिर ऑडियो तुम्हारी वीडियो सब बेकार मिले, रील झिलमिला जाएगी मिस्टर टकले मुंडे। चलो ठीक है, फिलहाल हाँ हाँ मैं तो इंतज़ार कर रहा हूँ कि तुम लोग चलो खुलेआम कम से कम मेरा विरोध कर दिए। अब इस चीज़ का भुगतान अड़सठ सौ लोगों को अगर ना भोगना होता तो बहुत अच्छे से तुमको मैं समझाने के लिए कैपेबल था।